होंडा ला रही है 66 km प्रती लीटर तक का मैलेज देने वाली सबसे छोटी स्टाइलिश बाइक जी हाँ दोस्तों बहुती जल्द होंडा भारत में लॉंच करेगी पौवर्फुल लुक वाली सबसे छोटी बाइक 2021 होंडा ग्रोम 125 ये बाइक दिखने में इतनी कमाल की है कि आप कहेंगे भाई क्या बात है मज़ा गया तो बने रही है इस वीडियो में आज हम आपको हॉंडा ग्रोम 125 की कीमत से लेकर लॉंच देट तक की हर जरूरी बात इस वीडियो में बताने वाले हैं साथ ही हमारे चैनल एंजे हिंदी को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी दबा दीजे ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें बात करें 2021 हॉंडा ग्रोम 125 की तो इसमें आपको 124.9 cc वाला सिंगल सिलेंटर इंजिन मिलेगा जो की 9.7 bhp की पावर और 10.9 न्यूटन मीटर का टॉक जनरेट करता है हॉंडा की ग्रोम 125 छोटी होने के कारण बाइक का पावर भी काफी अच्छा रहता है साथी भारत में पहले से बिक रही कंप्यूटर बाइक SP 125 में भी लगबग इतना ही पावर और टॉक देखने को मिलता है मालेज की ओर देखा जाए तो 2021 हॉंडा ग्रोम 125 एक लीटर पेट्रॉल में कम से कम 66 km प्रती लीटर तक का मालेज देने में सक्षम है फीचर्स की बात करें तो हॉंडा की ये छोटी बाइक फीचर्स के मामले में किसी से कम नहीं है इसमें आपको LED Head Lamp, Digital Instrument Cluster, Stylish Alloy Wheels और Optional ABS जैसे कई शांदार फीचर्स आपको हॉंडा की इस बाइक में देखने को मिलेंगे साथी बाइक का वील वेस 1100 mm जबकी सीट साइट 762 mm की है लाँच डेट की बात करें तो हाली में हॉंडा की भारत में पहले से बिक रही छोटी बाइक हॉंडा ने भी को बंद कर दिया गया था उसके बाद से भारत में कई बार हॉंडा ग्रोम 125 को टेस्टिंग के दौरान देखा गया था तब से ये अंदाजा लगाय जा रहा है कि हॉंडा की ग्रोम 125 बाइक 2021 के मद्द तक लाँच हो सकती है 2021 हॉंडा ग्रोम 125 की कीमत की बात करें तो इसके बारे में अभी कोई खुलासा नहीं हुआ है पर खबरों की माने तो इस बाइक कीमत 60,000 से 70,000 रुपए के बीच रह सकती है आपको क्या लगता है कि लाँच होते ही हॉंडा की ये अपकमिंग बाइक ग्रोम 125 तहल का मचाएगी या नहीं आप हमें कमेंट करके जरू बताइए साथी वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे लाइक और शेयर भी जरू कीजिए थैंक यू वेरी मच